जय श्री कृष्णा, राम राम, नमस्ते। जैसे कि आप देख रहे होंगे, हम जा रहे हैं आज थर्टी फर्स्ट दिसंबर सेलिब्रेट करने बरोट। बहुत ही प्यारी जगह है और बहुत ही ठंडी जगह भी है, क्योंकि वो हिल के ऊपर है बरोट, पहाड़ी एरिया है, बिल्कुल प्योर पहाड़ी एरिया है। और आप देख सकते हैं रास्ते में बर्फ़ है तो आगे जाकर भी बर्फ़ होगी। ये तो अच्छा है कि धूप है, धूप की वजह से ये सड़कें थोड़ी साफ़ हैं, अदरवाइज़ सड़कों में बर्फ़ का पानी होता है और कीचड़ ही कीचड़ होता है। और रोड भी ठीक नहीं है, कच्चा है, क्योंकि यहाँ पर लैंडस्लाइड के बहुत ज़्यादा चांसेस होते हैं, जिसकी वजह से रोड जो है ख़राब ही रहता है यहाँ का। तो आप देख सकते हैं हम कितनी ऊपर हैं, टॉप पर हैं। और साथ में जो पेड़ हैं, देवदार के भी हैं, चीड़ के भी हैं और साथ में बुरांश के भी पेड़ हैं। बुरांश हिमाचल का जो राजकीय फूल है, स्टेट फ्लावर है, वो है पिंक रोडोडेंड्रोन, और उसी को हिंदी में बुरांश कहते हैं। और अगर हम पहाड़ी भाषा की बात करें तो उसे बरा बरा के फूल कहा जाता है। ये ठंडे होते हैं तासीर में, और गर्मियों के दिनों में इनकी चटनी वगैरह बनाई जाती है, रेड कलर की बनती है। और अगर किसी को नक्सीर वगैरह की प्रॉब्लम हो तो इसकी जो रस होता है उसका जूस पिलाया जाता है। और देवदार जो है वो हमारा हिमाचल का स्टेट ट्री है। तो हम जाएंगे पहले पशाकोट देव के मंदिर, जो सड़क के साथ में ही है। लेकिन जो अगर मेन पशाकोट के मंदिर में कभी जाना हो आपने, तो वो जो है बरोट से, मेन बरोट से बारह किलोमीटर दूर है, देवढांक नाम की जगह है, वहाँ पर मिलेगा वो जो मेन मंदिर है। और ये सड़क के साथ ये है देव पशाकोट का मंदिर। हम पहुँच गए हैं। ये हमारे फैमिली मेम्बर हैं, फ्रेंड्स हैं। आप देख सकते हो कितनी दूर है, कितना ऊपर है। बोर्ड पे भी लिखा है कि देवढांक मंदिर जो है पशाकोट का मेन वहाँ पे है। ये सड़क के पास इसलिए बनाए गए हैं और ये बहुत ही ख़तरनाक रोड भी है। तो आज तक कभी नहीं सुना कि इन देवता के होते हुए जब से ये हैं इस रोड पे कभी एक्सीडेंट हुआ हो। और सबसे बड़ी बात है कि यहाँ से ये हवन कुंड है यहाँ का, यहाँ हवन होते हैं। ये देवता जो है पहाड़ों का मेन देवता है, बड़े देवता जिसे कहते हैं, बारिश के देवता हैं ये। और अगर कभी मतलब आपकी कोई मनोकामना है या कुछ आप मन्नत करते हैं तो यहाँ ज़रूर पूरी होती है। और आपको जानकर हैरानी होगी कि यहाँ पर भी पशु बलि वगैरह दी जाती है, लेकिन अब तो नारियल भी चढ़ाएँ तो भी काम चलता है। अगर आपकी कोई मनोकामना पूरी है, करनी है, आप यहाँ आएंगे, अगर मन्नत मांगते हैं तो ज़रूर पूरी होती है। जय हो। ये उल नदी है नीचे। आजकल ठंड में पानी जम जाता है तो पानी नदियों का कम हो जाता है और बर्फ़ भी पड़ी है। यहाँ पे जो धूप है बहुत कम आती है इस साइड, इसलिए इस साइड जो है काफ़ी ज़्यादा बर्फ़ जमी हुई है और जहाँ जहाँ धूप है वहाँ पर बर्फ़ पिघल गई है।
बहुत ही सुंदर जगह है बरोट, बहुत ही अच्छी जगह है। हम पशाकोट देव ही आए थे और थोड़ी सी आगे जाएंगे इससे आगे और बर्फ़ का मज़ा लेंगे। सुबह निकले थे हम, ये हमारे यहाँ से बहुत दूर तो नहीं है, आप सुबह जाकर शाम को वापस घर आ सकते हैं आराम से। और अगर आपको पूरा बरोट देखना है, एंजॉय करना है तो आप एक दिन स्टे भी कर सकते हैं। बरोट काफ़ी बड़ी मार्केट है। हाँ, तो देव पशाकोट के बारे में बता दूँ थोड़ा सा मैं आपको। और यहाँ के जो देव होते हैं, अगर मेलों में कभी आप आए हिमाचल के तो पालकियाँ दिखेंगी आपको। पालकियों में देवताओं के साथ देवों को रखा होता है और उनके साथ बहुत ज़्यादा मात्रा में लोग भी चले होते हैं। तो उन सब के जो मेन होते हैं वो देव पशाकोट होते हैं। ये बारिश के देवता भी कहे जाते हैं। और जब कभी प्रॉब्लम हो, कोई नेचुरल प्रॉब्लम हो, तो इन देवों की पूछ चलती है, गुर बैठते हैं, वो देते हैं सलाह कि ऐसा होगा ऐसा होगा। मतलब बहुत ज़्यादा मान्यता होती है इन देवताओं की इधर। इन देवताओं के बड़े बड़े मंदिर होते हैं, अपने अपने एरिए होते हैं, अपनी अपनी जगह होती है। और इन देवों, ये मतलब जितने भी देव आते हैं हिमाचल के, बहुत ही यहाँ के लोगों की श्रद्धा ही इन पर होती है, देवों पर। और अगर आपने कभी सर्च किया हो तो हिमाचल में बहुत सारे जो ऋषि मुनि हैं, ये ऐसे ऐसे देव हैं, बहुत माने जाते हैं। जैसे अगर हिडिंबा देखी हो आपने, घटोत्कच हुए, फिर आपके कमरू नाग, पशाकोट देव, बहुत ज़्यादा देव हैं। मेलों में खासकर पहले देव ही आते हैं, जितने भी बड़े मेले मेले होते हैं उसके बाद ही मेलों का कार्यक्रम शुरू होता है। उनकी अलग अपनी ही जगह होती है देवताओं की मेलों के अंदर भी। आप देख सकते हो कितनी सुंदर जगह है ये। और जहाँ धूप कम है वहाँ पर अभी भी बर्फ़ जमी हुई है खेतों में। तो 2020 जो है वो बहुत बुरा निकला है, सभी की लाइफ में बहुत बुरा निकला है। तो आई भगवान से मैं प्रेरणा प्रार्थना करूँगी कि हमारा आने वाला साल जो है वो सुख संपत्ति लाए और सबके लिए शांति दे। बहुत बहुत सुंदर जगह है ये, बस रोड अच्छा नहीं है, थोड़ा सा रोड अगर पक्का कर भी दें तो यहाँ पर लैंडस्लाइड के चांसेस और बर्फ़ बहुत ज़्यादा होती है, जिसके पानी से ही रोड ख़राब हो जाता है। ये नीचे जो है थोड़ी थोड़ी दिख रही है, ये उल नदी है। बरोट बहुत ही सुंदर जगह है, बहुत ही अच्छी जगह है घूमने के लिए। अगर आप कभी फैमिली के साथ आएँ हिमाचल घूमने तो बरोट ज़रूर जाएं। लेकिन जो रोड है आप देख सकते हो कितनी ऊंचाई पर है, ख़तरनाक है, तो सबल संभल कर ही ड्राइविंग करें। ये नीचे उल नदी है। अभी हम और आगे जाएंगे बर्फ़ देखने के लिए, फिर बस हम वहाँ से वापस घर हो जाएंगे। ये आप देख सकते हो ये बर्फ़ पड़ी है बहुत ज़्यादा।
हमारा जो हिमाचल है, हमारी जो देवभूमि है, वो बहुत ही मिस्टीरियस है। आप अगर डीपली हिमाचल के बारे में पढ़ें तो आपको ऐसी ऐसी बातें जानने को मिलेंगी जहाँ पर जादू टोना, भूत प्रेत एक्सेट्रा, मतलब जो एक्स्ट्रा पैरानॉर्मल एक्टिविटीज़ होती हैं वो ज़्यादा आपको मिलेंगी कि वो ज़्यादा हिमाचल के साथ कनेक्ट हैं, खासकर ऐसी ऐसी जगहों से। तो ये था हमारा लास्ट स्टॉप बर्फ़। I hope आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। Happy new year to all and stay safe, stay healthy, have a good day.